जय सिया राम। आज मैं फिर से उपस्थित हूँ एक नया संस्मरण लेकर, जो कि हमारे पूज्य सदगुरुदेव युग तुलसी मानस मर्मज्ञ श्री राम किंकर जी उपाध्याय को सादर समर्पित है। इसके लेखक हैं श्री Lallan Prasad Vyas. इस लेख का शीर्षक है, वे गोस्वामी तुलसीदास की याद दिलाते हैं। पंडित राम किंकर जी महाराज के बारे में कुछ लिखने का प्रयास करना मुझे लगता है कि उनके और अपने दोनों के प्रति अन्याय करना है और उनके प्रति तो कुछ अनाधिकार चेष्टा भी है। उनके बारे में क्या लिखूं और कितना? जहाँ तक मुझे स्मरण आता है, काशी हिंदू विश्वविद्यालय में मैंने पहली बार पंडित जी का प्रवचन सुना था, जब एक प्रोफेसर उनकी प्रशंसा करके मुझे ले गए थे। मैंने जो भी सुना था वह कुछ भी याद नहीं, किंतु इतना ज़रूर याद है कि मैं केवल दस पाँच मिनट के लिए गया था, किंतु पूरे एक घंटा उपस्थित रहा और यह अनुभव हुआ कि उनकी वाणी में कुछ विशेष आकर्षण है। यह बात लगभग चालीस वर्ष पूर्व की हो सकती है। उसके बाद जब मानस संगम के कार्यक्रमों में मैंने उन्हें देखा तो ऐसा लगा कि परिचय पुराना है। उन्होंने भी अपनी आत्मीयतापूर्ण अभिव्यक्ति से मेरी अनुभूति की पुष्टि की, किंतु उनकी अध्यक्षता से आयोजित कई वर्ष के कार्यक्रमों में भाग लेने के बावजूद मैं अधिकतर उनके प्रवचन से वंचित रह जाता था, क्योंकि अध्यक्ष के नाते वे सबसे बाद में बोलते थे और तब तक मेरी ट्रेन का समय हो जाता था और मैं क्षमा याचना करके चला आता था। कुछ वर्ष बाद मेरा ध्यान अपनी इस नासमझी की ओर गया। संयोगवश उसी समय पंडित जी का प्रवचन चैत्र नवरात्र में दिल्ली में हो रहा था। मैं एक दिन प्रवचन में गया और पूर्ण होने पर उनके पास पहुँच गया। उन्होंने मुझे देखकर अत्यंत प्रसन्नता व्यक्त करते हुए कहा, आज व्यास जी आए हैं। और इसके साथ ही उन्होंने भगवान की प्रसादी के रूप में मुझे माला प्रदान की। एक ओर उनकी यह आत्मीयता और दूसरी ओर उनके प्रवचन का आकर्षण मुझे पुनः दूसरे दिन खींच लाया और फिर यह क्रम चल पड़ा, जिसने मुझे श्री रामचरितमानस से जुड़ जाने में अपनी अत्यंत सहायक भूमिका अदा की।
मेरी उपलब्धि और उनकी भूमिका कितनी महत्वपूर्ण है, यह अभिव्यक्ति का विषय नहीं है। यह जन्म जन्मांतर का अत्यंत दुर्लभ संयोग और उसकी उपलब्धियाँ हैं। भगवत कृपा से ही कोई सच्चा संत जीवन में आता है। पंडित जी महाराज की कृपा और आत्मीयता पाकर मैं अपने को बारंबार धन्य अनुभव करता हूँ और इसके लिए उनके प्रति कम और अपने प्रभु के प्रति अति अधिक कृतज्ञता का भाव पाता हूँ। मानव मानव संगम के कार्यक्रमों में जब पंडित जी से भेंट होती थी तो मैं सहज रूप से यह आग्रह कर दिया करता था कि कभी विदेश में अपने भारतवासियों को श्री राम कथा का अमृत पान कराएँ। यह सुनकर वे मुस्कुरा दिया करते थे। यह जानते हुए कि पंडित जी का विदेश की यात्राओं में कोई आकर्षण नहीं है, मैं अपनी बात समय-समय पर दोहरा दिया करता था। अंततः पंडित जी को, पंडित जी की थाईलैंड यात्रा का कार्यक्रम बना। बिरला अकादमी के सौजन्य से और मुझे उन्होंने यह सूचना नवरात्र के प्रवचन के अवसर पर दिल्ली में दी। मुझे लगा कि मेरी इच्छा पूर्ण हुई। मेरा अपना जाने का कोई विचार नहीं बना, किंतु दूसरे दिन बातचीत में श्री देवधर शर्मा ने अत्यंत आत्मीयतापूर्वक मुझे सलाह दी कि पंडित जी के साथ अवश्य जाना चाहिए। इस सुझाव के पीछे उनकी जो भावना थी उसे अनुभव करके ऐसा लगा कि मुझे जाना चाहिए, और यह भी लगा कि उनकी भावना यदि भगवत इच्छा के अनुरूप है तो कार्यक्रम स्वतः बन जाएगा, और ऐसा ही हुआ। उस समय मेरा भी उस देश में जाने का कार्यक्रम बन गया और मैं पंडित जी महाराज के साथ ही कानपुर से ट्रेन द्वारा कलकत्ता और कलकत्ता से हवाई जहाज़ से बैंकॉक रवाना हुआ। पंडित जी शुद्ध साहित्यिक भाषा में प्रवचन करते हैं और बैंकॉक में जहां उनका कार्यक्रम एक सप्ताह तक चलना था, वहां से जुड़े भारतवासी लोग हिंदी से अधिक उर्दू से जुड़े रहे हैं। मैंने पंडित जी महाराज को कोई सुझाव देने की धृष्टता तो नहीं की, किंतु उन लोगों की भाषा समझ की ओर संकेत अवश्य कर दिया था। फिर भी उनकी अभिव्यक्ति की जो शैली भारत में रहती है वही वहाँ भी थी। उसमें किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं था, किंतु मैंने देखा कि वहाँ के भारतवासी बड़े मनोयोग से बड़ी संख्या में उनका प्रवचन सुनते थे और आनंद लेते थे।
इससे यह व्यक्त हुआ कि भाषा से अधिक भाव अधिक महत्वपूर्ण है। भाव से जुड़कर भाषा अपने आप समझ में आने लगती है, यदि थोड़ा बहुत भी उस, उससे संबंध रहा हो तो। समापन के दिन विदाई का दृश्य बहुत मार्मिक था। सभी लोग पंडित जी से भावनात्मक रूप से जुड़ गए थे। एक प्रमुख भारतीय ने ऐसा कहा कि लगता है कि पंडित जी और संत तुलसीदास जी एक ही मदरसे में पढ़े होंगे। उनकी सीधी साधी अभिव्यक्ति कितनी सटीक थी। उसके बाद सन उन्नीस सौ तिरासी में विश्व साहित्य संस्थान की स्थापना हुई और उसके साथ ही यह प्रेरणा हुई कि इसके तत्वाधान में सर्वप्रथम आयोजन अंतर्राष्ट्रीय रामायण सम्मेलन हो, जिसके लिए वर्षों से भारत के अनेक रामायण प्रेमी और संतगण स्वप्न देखते रहे हैं। मुझे यह भी आंतरिक अनुभूति हुई कि यह संस्था नहीं बल्कि मेरे लिए साधना और उपासना है। अतएव मैं चाहता था कि इसका अध्यक्ष अपनी भावना के अनुरूप ही हो। इस दृष्टि से मेरा भाव पंडित जी महाराज पर ही टिकता था। अतएव मैंने उनसे इसका अध्यक्ष पद स्वीकार करने का अनुरोध किया। उन्होंने बहुत संकोचवश मुझसे कहा कि वे किसी भी संस्था के अध्यक्ष नहीं बनते। इस पर मैंने सहज ही उनसे अनुरोध किया कि आपको जब इसके लिए देवी प्रेरणा हो तभी आप स्वीकार कीजिए। मेरी इस अभिव्यक्ति के पीछे यही भाव था कि यदि प्रभु उनकी अध्यक्षता में अपना काम कराना चाहते हैं तो उन्हें वैसी ही प्रेरणा हो जाएगी। पंडित जी ने इस स्थिति को स्वीकार कर लिया। छः सात माह बाद मैंने उनसे विनम्र अनुरोध किया कि यदि आपको प्रेरणा हो गई हो अथवा आज्ञा मिल गई हो तो कृपया संस्थान का अध्यक्ष पद स्वीकार कीजिए। उस समय उन्होंने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया कि यदि मेरे आने से इस कार्य में कुछ सहायता मिल सकती है तो मुझे अवश्य अध्यक्ष पद स्वीकार है। और उन्होंने तत्काल इस आशय के मेरे अनुरोध पर स्वीकृति के साथ हस्ताक्षर कर दिए। मेरा उत्साह बहुत बढ़ गया।
इसके कुछ ही दिनों बाद यह घोषणा हुई कि अयोध्या जी में ठीक एक वर्ष बाद श्री राम विवाह के अवसर पर 27 नवंबर उन्नीस सौ चौरासी को प्रथम अंतर्राष्ट्रीय रामायण सम्मेलन शुरू होगा। यह सम्मेलन लगभग दो सप्ताह तक अयोध्या से लेकर रामेश्वरम तक की यात्रा और गोष्ठियों के रूप में चला। पंडित जी ने प्रथम अंतर्राष्ट्रीय रामायण सम्मेलन की अध्यक्षता की तथा उद्घाटन के लिए प्रसिद्ध भारतीय प्राच्यविद doctor E P Chebyshev Soviet संघ से आए। जिस समय प्रथम अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की घोषणा हुई थी, उस समय उसके आगे के सम्मेलन की श्रृंखला की कल्पना नहीं थी। इतना ही था कि भगवत कृपा से यह सम्मेलन लोगों की आशा और अपेक्षा के अनुसार संपन्न हो और भगवत कृपा से एक नहीं, पंद्रह अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन विश्व की दोनों दिशाओं, पूर्व और पश्चिम में हो चुके हैं। सोलहवां सम्मेलन इसी वर्ष के अंत में भारत में होगा। हमारी यह विश्व श्रृंखला पंडित जी के नेतृत्व में चल रही है। यह हमारे लिए हर्ष, संतोष और गौरव का विषय है। वे कभी-कभी निजी और कभी सार्वजनिक रूप से भी कह देते हैं कि वे तो शोभा के लिए अध्यक्ष है। यह उनकी विनम्रता है और सच्चाई भी। किंतु इस सच्चाई के साथ एक और सच्चाई है कि भगवत कृपा के कार्य संतों की कृपा और सहयोग से पूरे होते हैं। उसमें स्थूल सक्रियता और साधनों का बहुत नगण्य महत्व है। पंडित जी महाराज का साथ रहना ही संस्थान के लिए गौरव की बात है। 20 दिसंबर 1988 को नई दिल्ली के विज्ञान भवन में जो चतुर्थ अंतर्राष्ट्रीय रामायण सम्मेलन उनकी अध्यक्षता में आयोजित हुआ तथा जिसका उद्घाटन तत्कालीन राष्ट्रपति श्री रामास्वामी वेंकटरमन ने किया, कि एक विशिष्ट दिव्यता और भव्यता का अनुभव लोगों को हुआ। मंच पर दोनों विभूतियों के विराजमान होने से लगा कि राज्य सत्ता और धर्म सत्ता के समन्वय की भूमिका बन गई।
पंडित जी की अपनी एक विशिष्ट प्रवचन शैली है, जिसमें प्रति अधिक, जिसके प्रति अधिकांश राम भक्त साथ ही अन्य अनेक विशिष्ट प्रवचनकर्ता भी प्रशंसा भाव रखते हैं। बुद्धिजीवियों को उनके प्रवचन विशेष रूप से भाते हैं, क्योंकि उसमें भक्ति और ज्ञान का संगम या समन्वय होता है। यह संगम ही पंडित जी महाराज का विशेष योगदान है। उनके प्रवचनों, पुस्तकों और उसके साथ साथ उसके अत्यंत, उनके अत्यंत आत्मीयतापूर्ण व्यवहार के कारण मेरा उनसे जुड़ना मेरे जीवन की एक अत्यंत महत्वपूर्ण निधि और उपलब्धि है। मैं कभी कल्पना भी नहीं कर सकता था कि पंडित जी जैसे महाविभूति से मैं कभी इतना जुड़ सकूँगा और अपने को धन्य मान सकूँगा। इसे मैं उनकी कृपा कहूँ या भगवान की कृपा, दोनों एक ही हैं। कभी-कभी अपनी इस निधि और उपलब्धि पर सहसा विश्वास नहीं होता, क्योंकि वे इस युग की एक अत्यंत विशिष्ट महाविभूति हैं। उनकी निकटता और कृपा तो महत्वपूर्ण उपलब्धि है ही, उससे परिचय होना भी तो जीवन का सौभाग्य है। मानस पर उनका विशिष्ट साहित्य पढ़कर सहस्त्रों व्यक्तियों को जीवन की सच्ची दृष्टि मिली है। मुझे उनके साहित्य से प्रेरणा ही नहीं, उपन्यास जैसी रुचि का अनुभव होता है। उनका गहन चिंतन मानस के महासागर से अनेक नए नए रत्न ढूंढ कर लाता है और मानस प्रेमी बुद्ध जी बुद्धिजीवी ही नहीं, बल्कि मानस के अनेक प्रवचनकर्ता भी उनके चिंतन और विचार को व्यक्त करते हुए मिलते हैं। अनेक तो उनसे प्रभावित होना स्पष्ट स्वीकार भी करते हैं। पंडित जी ने अपने प्रवचनों और विशिष्ट लेखन से जिस अमर साहित्य की रचना की है, वह उन्हें अमर बनाने के लिए पर्याप्त है। इसके नीचे एक सूचना प्रकार की लिखी हुई है। तुलसी मानस भारती के लेखक मियामी में।
आ, पर इसका उतना महत्व नहीं, मुझे लगा ये महाराज जी से ही संबंधित है। आ, लेकिन इस लेख को सुनकर पढ़कर बहुत आनंद आ गया। और आपकी क्या अनुभूति है इसको अवश्य कमेंट्स में लिखकर बताएं। बोलिए सदगुरुदेव भगवान की जय। सदगुरुदेव भगवान अमर हैं। जय जय सिया राम।